जब आप क्लास ट्वेल्थ में चले जाओगे ना, हाँ, जब आप क्लास ट्वेल्थ में आ जाओगे, अभी तो आप क्लास इलेवेंथ में हो, थोड़े और सीनियर हो जाओगे, जब आप क्लास ट्वेल्थ में पहुंच जाओगे तो आपके लिए बिगेस्ट प्रॉब्लम जो होगी, that is biggest problem, ठीक है, हाँ है ना, बिगेस्ट प्रॉब्लम होगी सर क्लास इलेवेंथ। हाँ, आप किसी भी क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट को पकड़ लो, ठीक है, किसी भी क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट को पकड़ लो, तो वो बोलेगा कि क्लास, चाहे उसने क्लास इलेवेंथ पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, या फिर क्लास ट्वेल्थ से ही प्रिपरेशन स्टार्ट की हो, कई लोग क्लास इलेवेंथ में नहीं पढ़ते हैं, जेई की प्रिपरेशन नहीं करते, डायरेक्टली क्लास ट्वेल्थ में एंट्री लेते हैं, तो उन सभी के लिए बिगेस्ट प्रॉब्लम है क्लास इलेवेंथ। तो आपको अभी आपके पास में टाइम है, आप अपना टाइम इन्वेस्ट भी कर रहे हो प्रिपरेशन में, तो इतने पॉजिटिव तरीके से इसको यूटिलाइज करना है कि जब आप क्लास ट्वेल्थ में पहुंचो तो क्लास इलेवेंथ आपके लिए बिगेस्ट प्रॉब्लम ना हो, एक हल्की फुल्की प्रॉब्लम हो that we can know. समझ में आया? क्योंकि जब आप क्लास ट्वेल्थ में जाओगे तो आप इससे थोड़े से ज्यादा प्रेशराइज्ड होंगे, क्योंकि उस, उसमें क्लास ट्वेल्थ में आपको सिलेबस भी जेई का भी कवर करना है और कहीं ना कहीं आपके बोर्ड्स भी हैं, आपको बोर्ड्स में भी 75% से ऊपर स्कोर करना है। तो थोड़ा हमारा सिचुएशन सर इलेवेंथ वाली क्लास के मुकाबले ट्वेल्थ में ज्यादा प्रेशराइज होगा, और सिलेबस चलेगा ट्वेल्थ का, जेई का, फिर बोर्ड्स आ जाएंगे, फिर जेई मेंस आ जाएगा, पहले जेई मेंस आएगा, फिर बोर्ड्स आएंगे, फिर जेई मेंस आएगा। तो उसमें आपकी सबसे रिलैक्सिंग चीज रहने वाली है अगर आपकी क्लास इलेवेंथ अभी से काबू में आ जाए, ठीक है। रिवीजन करते रहिए प्लीज, क्लास इलेवेंथ को स्ट्रांग कीजिए, जो भी आपके टॉपिक्स मिस हो जा रहे हैं उनको पढ़ाई कीजिए, ठीक है। हाँ, आप हैं क्लास इलेवेंथ में, बट आप अपना एटीट्यूड सोच कीजिए क्लास ट्वेल्थ वाला ही। अभी से ही उतने सीरियस रहोगे तो आपकी आगे आने वाली जर्नी बहुत अच्छी रहेगी। और अगर आपने इस प्रॉब्लम पे अभी काबू पा लिया, मतलब मैं थोड़ी सी प्रोजेक्शन की बात कर रहा हूं, और वही एक सफल स्टूडेंट कहलाता है जो अपने आगे की चीजें सोच के चलता है। तो अगर आपने इस प्रॉब्लम पे काबू पा लिया तो आपको ड्रॉप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वरना हो सकता है ये जो है एक मेजर कारण बन जाता है, this will become a major reason, this will become a major reason for drop. Twelfth में फिर आपको ड्रॉप लेने की फील आएगी कि यार एक, एक साल और पढ़ना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से अगर आप थोड़ी सी कैलकुलेशन करें तो आपने इलेवेंथ में प्रिपरेशन की, ट्वेल्थ में प्रिपरेशन की, प्रिपरेशन हल्की फुल्की रहेगी, फिर आप वापस ड्रॉप में आए, ये सिचुएशन ज्यादा खतरनाक है या ज्यादा आरामदायक है, या फिर अभी हम इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में ही सर फोड़ फाड़ के निकल जाए आईआईटी में, कौन सी सिचुएशन ज्यादा आरामदायक है? ऑब्वियसली सर ड्रॉप में करोगे तब भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो अभी से ही प्लीज रिवाइज कीजिए, बार बार नोट्स पढ़िए प्लीज, चीजों को दिमाग में ताजा रखिए, पीवाईक्यू सॉल्व कीजिए, जो भी मॉड्यूल आपके पास में है क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, क्लास में जो आपको दिया जा रहा है उसके साथ इन्वॉल्व रहिए, पैरेलल में रहिए, किसी भी तरीके से बैकलॉग किसी रैंडम कारण की वजह से मत आने दो कि हाँ बस पढ़ने की इच्छा नहीं हो रही इसलिए बैकलॉग हो गया, नहीं भाई, समझ में आएगा नहीं समझ में आया? तो इलेवन ट्वेल्थ एक साथ निपटानी है सर हमें, ड्रॉप का बिल्कुल सोचना भी नहीं है। और ये तभी होगा जब आपकी क्लास इलेवेंथ एकदम काबू में हो, क्योंकि जस्ट एक साल बाद में इस सिनेरियो में आपके लिए सबसे बड़ा सिरदर्द ये बना होगा। और अभी आपके पास में टाइम बहुत है, अभी तो इलेवेंथ के तीन चार महीने पड़े हैं, दिसंबर, जनवरी और फेब मिड बोल दो, तो ढाई महीने तो सर पूरे पूरे यही पड़े हैं। उसके बाद में भी ट्वेल्थ पूरी शुरू होगी, समझ पा रहे हो? तो मैं आपको फिर बोल रहा हूं, please be very conscious about this and class eleventh पे एकदम हंड्रेड परसेंट काबू पा लो, सही है? बुक्स वुक्स कुछ नहीं, मैं कहां बोल रहा हूं कि ये फॉलो करना है वो, जो आपका रेगुलर करिकुलम है उसको शिद्दत से फॉलो कीजिए, क्लास मत मिस कीजिए, बैकलॉग मत होने दीजिए, और जो सामने आ रहा है उसको पढ़ाई कीजिए, नोट्स बनाइए प्लीज। जो लोग नोट्स नहीं बना रहे हैं बहुत गलत कर रहे हो बेटा, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में पहुंचने के बाद में क्लास इलेवेंथ के नोट्स बनाने का टाइम नहीं मिलेगा, और अगर टाइम मिला भी तो फिर उससे कुछ फायदा होगा नहीं, क्योंकि आपका अगले साल इस टाइम पे सिलेबस खत्म होगा, आपके पास में दो महीने होंगे। दो महीने क्या इस टाइम पे सिलेबस खत्म होगा? आपके पास में डेढ़ महीना ही होगा जिसमें आपको जेई मेंस और बोर्ड्स दोनों करने हैं। तो क्या आप क्लास इलेवेंथ के चैप्टर्स के नोट्स बना पाओगे? नहीं। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? फील दिस थिंग, आप इस चीज को फील कीजिए और हाँ सर बोले अब हम समझ गए हैं कि हमें ये नुकसान नहीं करना है अपना। और रिवाइज कैसे करना है? शॉर्ट नोट्स बनाओ। आपने पूरा एक बार पूरा चैप्टर पढ़ लिया, जैसे sequence and series is done now, short notes बनाइए प्लीज। जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं सारी की सारी आप एक पेज पे लिखिए। एक पेज हो सकता है या फिर दो पेज लग सकते हैं, ए फोर साइज के दो पेज ले लिए आगे पीछे, तो टोटल आपके पास में चार पन्ने हो गए। लिखते जाओ उन पे जो भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है शॉर्ट में। आपने कोई इंपॉर्टेंट बात बोली, इंपॉर्टेंट नोट करके लिखो। अच्छे क्वेश्चंस का एड्रेस लिखिए उसमें कि हाँ सर आपने जो हमारे सीक्वेंस एंड सीरीज के हमारे पास में दस क्लास के लेक्चर्स आए हैं, नोट्स आए हैं, उसमें लेक्चर नंबर सेवन में स्लाइड नंबर स्लाइड नंबर दे रखा होता है, स्लाइड नंबर फाइव पे आपने एक बहुत बढ़िया सवाल करवाया था। तो जब वो एड्रेस वहां लिखा होगा तो आप सोचो रिवीजन की, एक साल बाद की सोचिए प्लीज। और इसको कोई सोचता नहीं है, वो सोचता है कर लेंगे, है ना, सभी यही सोचते हैं कर लेंगे सर, एक साल बाद की आप बात कर रहे हो, नहीं कर पाओगे भैया, कैसे कर लोगे बताओ। तुम क्या सोच रहे हो एक साल बाद में तुम्हारे पास में इतना टाइम होगा? चलो अर्जुना का एक्सेस तुम्हारे पास में रहेगा, बट तुम्हारे पास में इतना टाइम होगा कि तुम सारे लेक्चर्स दोबारा देख पाओ? फिर कहानी ले देकर तुम चल बोलते हो कि सर मंजिल आएगी वन शॉट पढ़ लेंगे। मंजिल और वन शॉट आपके तब हेल्पफुल है जब आपको पहले से वो चैप्टर आता हो और आपको रिवाइज करना हो। समझिए क्या मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? ट्वेल्थ का बैच बैच बेटा मार्च लास्ट में स्टार्ट होता है, ट्वेंटी और ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी टू ऐसे मार्च के करीब स्टार्ट होगा, तो वो भी अभी दूर है। जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं उस पर समझो। और बहुत सारे लोग अभी भी यही समझते हैं कि रिवाइज करने का मतलब कि लेक्चर वापस देखने। नहीं भाई, रिवीजन होती है नोट्स के थ्रू, सवाल दोबारा सॉल्व करने होते हैं, लेक्चर थोड़ी दोबारा देखना होता है। हाँ कोई ऐसा टॉपिक आ गया, कोई ऐसी क्रिटिकल बात आ गई जो आपको नोट से नहीं समझ में आ रही है, फिर आप लेक्चर पे जाओ, वो भी उतने पोर्शन के लिए, सारे लेक्चर्स दोबारा नहीं देखने हैं। अभी आप देखोगे बच्चे पता रिवीजन क्या सोचते हैं और उनका सोचना कितना अपने हिसाब से सही है, बट वैसे कितना टेक्निकली इनकरेक्ट है। वो सोचते हैं कि रिवीजन अच्छा सामने लेक्चर चल रहा है, हम ऐसे सुन रहे हैं, ये हमारा रिवीजन हो रहा है। ये थोड़ी रिवीजन है भाई, ये तो तू दोबारा देख रहा है उसको, टाइम भी इतना सारा डाल रहा है, तुझे लग भी रहा है कि तू पढ़ रहा है, बट उसका कोई आउटपुट नहीं आएगा, समझे? और रिवीजन तभी बहुत जोरदार होती है जब आप उस चैप्टर में चलते टाइम पैरेलल में मेहनत करते हो।
जैसे सीक्वेंस सीरीज में आपने पैरेलल में मेरे साथ साथ सवाल सॉल्व कर रहे हो, बस। तो अब बस आपको रिवाइज करना है बार बार उन्हीं क्वेश्चंस को, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करना है।